कानपूर के बासमंधी के रेडिमेंट कपड़ों के गौवर्मेंट कॉम्पलेक्स की पाच इमारतों में लगी आग चौत्थे दिन भी काबू में नहीं है अभी भी NDRF और SDRF की टीमें कॉम्पलेक्स के अंदर बनी दुकानों के शेटर को काटने का काम कर रही है क्योंकि कॉम्पलेक्स के कुछ हिसों में अभी भी आग लगी हुई है वहीं शेहर के ADCP लखन सिंग ने बताया कि अभी भी इस आग पर काबू पाने का प्रयास जारी है आग को लगभग अभी कंट्रोल में कर लिया गया है NDRF, SDRF और FIRE की जो टीम है वो एक साथ मिलकर अब शेटर बाई शेटर दुकान बाई दुकान अंदर जाकर जो सामान जल रहा है उसको उसकी जो आगे उसको बुझाने का प्रयास कर रही है वहीं उतर प्रदेश की उपमुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने कारुबारियों को हर संभव मदद देने का आस्वाशन दिया है